अब हम देखेंगे कि ऑब्जेक्ट्स अभी तक हम यूज करते आए हैं, लेकिन एक बेटर वे है ऑब्जेक्ट्स का, वो है उनको CLASS से डिक्लेयर करना। ये मोस्टली ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड चीजों में होता है, लेकिन प्रॉपरली ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड लैंग्वेज नहीं है JavaScript। तो इस केस में हम देखेंगे कि कैसे क्लासेस यूज होती हैं JavaScript में। तो ऑब्जेक्ट्स को सबसे पहले हम देखते हैं कि ऑब्जेक्ट्स हैं क्या। सबसे पहले हम एक पर्सन ऑब्जेक्ट ले रहे हैं और सपोज उसकी चार प्रॉपर्टीज हैं। ये चार प्रॉपर्टीज हम देख रहे हैं कि इनमें कुछ वैल्यू होगी, एक स्ट्रिंग या नंबर हो सकता है। तो जब भी हम एक ऑब्जेक्ट क्रिएट करते हैं JavaScript में, जो हम पहले देख चुके हैं, तो इस तरह का कुछ ऑब्जेक्ट बनता है। अगर मैं सपोज किसी और कॉन्टेक्स्ट में यही पर्सन बनाना चाहूं तो हो सकता है मैं इसी की एक और कॉपी बनाऊं और ऐसा कुछ पर्सन ऑब्जेक्ट बना सकता हूं। लेकिन क्योंकि अगर हम ये मैनुअली कर रहे हैं ये चीज, तो काफी सारी प्रॉब्लम हो सकती है। दोनों पर्सन दिख सेम रहे हैं, लेकिन यहाँ पे ये फुल नेम है, यहाँ पे नेम है, माइनर सा डिफरेंस है। यहाँ पे मोबाइल है, यहाँ पे फोन है। अगर आप इन्हीं ऑब्जेक्ट को एक सेम प्रोग्राम में पास कर दोगे, प्रॉब्लम्स एग्जिस्ट कर सकती हैं। वो प्रॉब्लम से बचने के लिए आप चाहोगे कि ऑब्जेक्ट एकदम एक जैसा ही दिखाई दे, तो इस केस में आप CLASS यूज करोगे और CLASS से आप एक ऑब्जेक्ट क्रिएट करोगे। तो CLASS एक टेम्पलेट की तरह एक्ट करता है और उससे आप एक ऑब्जेक्ट बना सकते हो। तो देखते हैं JavaScript में सबसे पहले आपको CLASS कीवर्ड यूज करना है और उसके बाद CLASS का नाम लिखना है। मोस्टली हम कैपिटल से शुरू करते हैं, जैसे यहाँ पर्सन यूज किया है। उसके बाद एक कंस्ट्रक्टर हम पुट करते हैं। कंस्ट्रक्टर एक फंक्शन है, एक कीवर्ड है कंस्ट्रक्टर और एक फंक्शन है जिसमें आप वो प्रॉपर्टीज पुट करते हो जो आपको शुरू में इनिशियलाइज करनी है। जैसे इसका नेम है, सपोज इसके पास एक ही प्रॉपर्टी है, तो ये कंस्ट्रक्टर में ये एज ए आर्ग्यूमेंट आप पास करोगे और बाद में आप मोस्टली एक लाइन लिखते हो जिसको हम असाइनमेंट बोलते हैं। इसमें आप this dot name equal to name, यानी आप कह रहे हो कि दिस यानी पर्सन ऑब्जेक्ट जो भी इससे बनता है उस ऑब्जेक्ट का नेम वही होगा जो आपने कंस्ट्रक्टर में पास किया है। ये कहें तो सबसे इंपॉर्टेंट फंक्शन है, क्योंकि जैसे ही ऑब्जेक्ट क्रिएट होता है तो कंस्ट्रक्टर चल जाता है और उससे ही आपके ऑब्जेक्ट को इनिशियल वैल्यू असाइन होती है। तो इसका एग्जाम्पल देखते हैं। जैसे मैं यहाँ let p1 equal to new person लिख रहा हूँ। न्यू कीवर्ड इंपॉर्टेंट है, ये एक नया मेमोरी एलोकेट करता है और एक न्यू पर्सन ऑब्जेक्ट बना रहा है ये। अब इसमें आप देख रहे हो कि यहाँ पे ये कंस्ट्रक्टर कॉल है, ये जो ब्रैकेट है ये ऐसा नहीं है कि पर्सन एक कोई तरह का फंक्शन है, पर्सन तो CLASS है। जो ये सामने ब्रैकेट है ये एक तरह से कंस्ट्रक्टर को कॉल कर रहा है। तो कंस्ट्रक्टर कॉल हो रहा है, उसमें हमने जैसे जय एक स्ट्रिंग पास किया है, वो एक्चुअली में क्या है, वो नेम है, क्योंकि ऊपर हमने वैसा लिखा हुआ है। तो नेम इसका पास हो गया, इस वजह से this dot name भी जय हो जाएगा, यानी ये जो p1 object बना है इसका जो डॉट नेम प्रॉपर्टी है वो जय ही है। तो ये चीज पहले भी हम सीधे कर देते थे कि p1 dot name equal to जय, यहाँ पे हम थोड़ा इसको एक प्रोसीजर से कर रहे हैं। तो यहाँ पे एक p1 object बन के आएगा जो एग्जैक्टली इस टेम्पलेट को कॉपी करेगा। ऐसे ही हम p2 बना सकते हैं और वो भी जैक होगा उसका नाम, लेकिन वो एग्जैक्टली सेम इंटरफेस को कॉपी करके आएगा। आगे हम देखते हैं कि बहुत सारी प्रॉपर्टीज को भी हम इसी तरह से कॉपी कर सकते हैं। जैसे यहाँ इस तरह से चार प्रॉपर्टीज है तो आपका कंस्ट्रक्टर कुछ ऐसा दिखाई देगा। मतलब आप देख सकते हो कि इसमें पर्सन में हमने चार आर्ग्यूमेंट सीक्वेंशियली पास किए हैं, तो आप इमेजिन कर सकते हो कि इसकी CLASS डेफिनेशन या कंस्ट्रक्टर डेफिनेशन कैसी होगी। तो कोई लिमिट नहीं है, आप कितना भी बड़ा कंस्ट्रक्टर बना सकते हो और एक तरह से जितने भी ऑब्जेक्ट उस कंस्ट्रक्टर या उस CLASS से बनाओगे वो सब एक जैसे से दिखाई देंगे और उनमें प्रोग्रामेटिक एरर करना मुश्किल होगा। तो अभी तक हम ऑब्जेक्ट्स बनाते आए थे डायरेक्ट वेज में, अभी हम CLASS से कुछ ऑब्जेक्ट बना के देखेंगे। तो CLASS को यूज करने के लिए CLASS कीवर्ड यूज करना पड़ेगा। उसके बाद मैं जैसे एक स्टूडेंट यूज कर रहा हूँ, एस कैपिटल जो कि कन्वेंशन है CLASS बनाने का, फिर मैं एक ब्रेस पुट करता हूँ, तो ये एक तरह का CLASS का ब्लॉक बन गया है। यहाँ पे आप CLASS डिफाइन कर सकते हो। इसमें सबसे इंपॉर्टेंट है constructor. Constructor method by default आपको कॉल करना होता है। इसमें आप कोई भी प्रॉपर्टी इनिशियलाइज कर सकते हैं। तो जैसे मैं अभी नेम एक प्रॉपर्टी इनिशियलाइज करना चाहता हूँ और मैं लिखूंगा this dot name equal to name, यानी जो भी कंस्ट्रक्टर में नेम पास किया जाए वो दिस यानी इसके बने हुए ऑब्जेक्ट की नेम प्रॉपर्टी में चला जाए। तो इस चीज को अब इस CLASS को यूज कैसे करना है, आप एक वेरिएबल डिक्लेयर करोगे। जैसे मैंने स्टूडेंट 1 एक वेरिएबल डिक्लेयर किया और एक न्यू कीवर्ड के साथ इस CLASS का कंस्ट्रक्टर कॉल कर लोगे। तो न्यू कीवर्ड इंपॉर्टेंट है। फिर स्टूडेंट और ये कंस्ट्रक्टर कॉल है, ये जो पैरेंथेसिस आपको दिख रहे हैं, यहाँ पे आप नेम पास कर सकते हो। तो नेम में आप कोई भी स्ट्रिंग पास कर सकते हो, क्योंकि अभी तो वैसे भी कोई रिस्ट्रिक्शन नहीं है। तो यहाँ मैंने एक स्ट्रिंग पास कर दिया अभिषेक। तो अब ये क्या होगा कि ये this dot name से अपने आप स्टूडेंट डॉट नेम ये बन जाएगा। तो अभी इसमें अगर आप स्टूडेंट 1 प्रिंट करके देखोगे कंसोल पे, तो आप देखोगे यहाँ स्टूडेंट टाइप का ऑब्जेक्ट दिखाई दे रहा है जिसमें नेम है। एक इंटरेस्टिंग चीज है, इसमें स्टूडेंट लिखा रहा है कि ये किस टाइप का ऑब्जेक्ट है, जो जनरली पहले हमने नहीं देखा था। अगर आप एक नॉर्मल ऑब्जेक्ट पहले बनाते थे, जैसे आप कोई भी ऑब्जेक्ट बनाओ, सपोज स्टूडेंट 2, इसको डायरेक्ट बिना CLASS के हम बनाते हैं तो हम नेम में कुछ भी पुट करते हैं तो वैसा सा ही आउटपुट अभी भी आ रहा है, जैसे नेम is John. But जो डिफरेंस आपको दिखाई देगा कि इसमें ऑब्जेक्ट का एक आइडेंटिटी है अभी, मतलब वो किस CLASS से बना है ये भी आप पता लगा सकते हो। तो यहाँ नेम जॉन दिख रहा है बट इसमें स्टूडेंट नहीं दिख रहा है या कोई भी ऑब्जेक्ट नहीं दिख रहा है। ये काफी अच्छी चीज है, इससे आप प्रॉपर्टीज पे कुछ वैलिडेशन रिस्ट्रिक्शंस लगा सकते हो और कंस्ट्रक्टर में भी कुछ वैलिडेशंस पुट कर सकते हो। तो इस चैनल पे हम देखते हैं इंटरेस्टिंग कोड कॉन्सेप्ट्स और उनके एग्जाम्पल कोड्स। अगर आप और ऐसे वीडियो देखना चाहते हैं तो सब्सक्राइब कीजिए।